हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Civil Dimensions चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है POP false ceiling versus gypsum false ceiling. घर के इंटीरियर्स में दो चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, पहला सीलिंग और दूसरा फर्श। एक खूबसूरत सीलिंग घर के इंटीरियर्स को चार चाँद लगा देती है, इसलिए घर हो या फिर ऑफिस, दोनों ही जगह पर फॉल सीलिंग मटेरियल का सही सिलेक्शन बहुत ही महत्वपूर्ण होता जा रहा है। पर उसमें भी महत्वपूर्ण है ये जानना कि फॉल सीलिंग कराने की आपको क्यों ज़रूरत है। एक्चुअली फॉल सीलिंग एक एडिशनल सीलिंग है जिसे ट्रू सीलिंग के नीचे बनाया जाता है, इसलिए इसे फॉल सीलिंग कहा जाता है। फॉल सीलिंग करवाने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे एस्थेटिक मतलब खूबसूरत दिखने के लिए, या फिर इलेक्ट्रिक वायरिंग, प्लम्बिंग पाइप्स और एसी डक्ट को छुपाने के लिए, या फिर साउंड और हीट इंसुलेशन के लिए जैसे सिनेमा हॉल्स में किया जाता है, या फिर आर्टिफिशियल लाइटिंग के लिए। इसलिए फॉल सीलिंग में यूज़ होने वाले मटेरियल का सही सिलेक्शन ध्यान से करें ताकि आपके घर या ऑफिस की सीलिंग खूबसूरत होने के साथ-साथ फंक्शनल भी हो। इस वीडियो में हम फॉलोइंग पॉइंट्स को कवर करेंगे, जैसे फॉल सीलिंग कितने प्रकार की होती है, Gypsum और POP False Ceiling में क्या डिफरेंस है, कौन सी फॉल सीलिंग कहाँ करवानी चाहिए, फॉल सीलिंग की लाइफ कितनी होती है, फॉल सीलिंग करवाने का क्या खर्च आता है। तो बने रहिए हमारे साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जानते हैं कि फॉल सीलिंग कितने प्रकार की होती है। फॉल सीलिंग में यूज़ होने वाले मटेरियल के आधार पर फॉल सीलिंग को आठ प्रकार में बांटा जा सकता है, जैसे plaster of Paris false ceiling, gypsum false ceiling, wood false ceiling, fibre false ceiling, metal false ceiling और grid ceiling, glass false ceiling, PVC false ceiling, fabric और सिंथेटिक लेदर फॉल सीलिंग। चलिए अब इन सभी फॉल सीलिंग को ब्रीफ में डिस्कस करते हैं और देखते हैं कौन सी फॉल सीलिंग को हम किस एरिया में यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले है plaster of Paris false ceiling. POP false ceiling एक बहुत ही पॉपुलर फॉल सीलिंग है। इसे हम रेजिडेंशियल और कमर्शियल दोनों ही स्पेस में यूज़ कर सकते हैं। पीओपी बेसिकली एक Gypsum पाउडर है जो पानी से रिएक्ट कर बहुत जल्द ही हार्ड हो जाता है। POP False Ceiling को गैल्वनाइज्ड आयरन चैनल, जिसे जीआई चैनल भी कहते हैं, की फ्रेमिंग की जाती है। जीआई फ्रेमिंग करने के बाद चैनल्स पर वायर मैश फिक्स किया जाता है, जिसे आम भाषा में मुर्गा जाली भी कहते हैं। इसके बाद फाइनल फिनिश पीओपी पाउडर में पानी मिलाकर थिक पेस्ट तैयार किया जाता है, जिसे वायर मैश पर अप्लाई किया जाता है, जिसे फ्लोटर या फिर फंटी की मदद से लेवल कर स्मूथ फिनिश दिया जाता है। POP False Ceiling के कुछ प्रोस एंड कॉन्स भी हैं। प्रोस की बात करें तो POP False Ceiling काफ़ी ड्यूरेबल होती है। इनमें इंस्टॉलेशन के बाद कोई भी क्रैक या वियर एंड टीयर देखने को नहीं मिलता।
पीओपी में आप कोई भी डिज़ाइन आसानी से बना सकते हैं। पीओपी को कॉर्नर में भी अप्लाई किया जा सकता है। कॉन्स की बात करें तो पीओपी False Ceiling डिज़ाइन को बनाने के लिए स्किल्ड वर्कर की आवश्यकता होती है, जो कॉस्टली होता है। पीओपी पेस्ट एप्लीकेशन में पीओपी बहुत ही ज़्यादा वेस्ट होती है। पीओपी सीलिंग इंस्टॉलेशन के दौरान बहुत ही ज़्यादा गंदगी होती है। चलिए अब Gypsum false Ceiling को समझते हैं। Gypsum false Ceiling एक ready to made gypsum board ceiling है, जो चार फीट बाय आठ फीट के साइजेस में आती है। इन Gypsum बोर्ड की थिकनेस 12 mm तक होती है और फिनिश स्मूथ होती है। Gypsum को स्ट्रेंथ देने के लिए इन बोर्ड को चारों तरफ से पेपर से रैप किया जाता है, जो मॉइस्चर रेजिस्टेंस होते हैं। Gypsum बोर्ड False Ceiling करने के लिए सबसे पहले जीआई चैनल से फ्रेमिंग की जाती है। फ्रेमिंग दो फीट और चार फीट के डिस्टेंस पर की जाती है, ताकि Gypsum बोर्ड का साइज जीआई चैनल पर स्क्रू के लिए परफेक्ट मिले। यह Gypsum बोर्ड बहुत इजी टू कट होते हैं। इन्हें हेक्सा ब्लेड की मदद से आसानी से काटा जा सकता है और बहुत से डिज़ाइन को बनाया भी जा सकता है। पीओपी सीलिंग की तरह ही Gypsum बोर्ड सीलिंग के भी कुछ प्रोज एंड कॉन्स हैं। चलिए Gypsum सीलिंग के प्रोज देख लेते हैं। Gypsum सीलिंग की इंस्टॉलेशन इजी और क्लीन होता है, क्योंकि यह Gypsum सीलिंग ड्राई पैनल में आते हैं, इसलिए Gypsum सीलिंग की इंस्टॉलेशन काफ़ी तेज़ी से की जा सकती है। Gypsum सीलिंग में यूज़ होने वाले Gypsum बोर्ड की क्वालिटी और प्रोडक्ट कंसिस्टेंसी भी सेम होती है, क्योंकि इन प्रोडक्ट्स को बड़ी-बड़ी कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है, इसलिए मेटल क्वालिटी को लेकर कोई डरने वाली बात नहीं है। अब Gypsum सीलिंग के कॉन्स देख लेते हैं। Gypsum सीलिंग में दो बोर्ड को जॉइंट करने के लिए फाइबर टेप और जॉइंट पिलर का यूज़ किया जाता है। ये जॉइंट कुछ समय बाद क्रैक हो जाते हैं, जिन्हें दोबारा या बार-बार फिल करना पड़ता है, जो एक recurring cost of repair and repainting है। यह हेयर क्रैक कई बार सीलिंग में लाइट्स के होल और फैन के वाइब्रेशन से भी आ जाते हैं। Gypsum सीलिंग को हम घर और ऑफिसेज दोनों जगह ही यूज़ कर सकते हैं, पर एज एन इंटीरियर डिज़ाइनर मेरी यही राय है कि पीओपी सीलिंग आप घर में करवाएँ, क्योंकि यह जॉइंटलेस, लाइफ लॉन्ग और मोर ड्यूरेबल सीलिंग है Gypsum सीलिंग की तुलना में। पीओपी सीलिंग पर खर्च ज़्यादा आता है और समय भी ज़्यादा लगता है, पर यह एक घर के लिए बेस्ट सीलिंग है। Gypsum बोर्ड सीलिंग को आप ऑफिसेस में करवाएँ, क्योंकि इसकी इंस्टॉलेशन में कम समय लगता है और दूसरा यह सस्ता होता है पीओपी सीलिंग से।
ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आप सीलिंग पूरी छत में ही करवाएं। बेटर यह होगा कि रूम की छत की चारों तरफ डेढ़ फीट का बॉक्सिंग करवा लें और फैन के नीचे राउंड स्क्वायर या फिर ट्रायंगुलर कोई भी डिज़ाइन की सीलिंग करवा लें। इससे आपकी ओवरऑल कॉस्ट बचेगी और रूम हाइट भी कम नहीं होगी। होप पीओपी और Gypsum सीलिंग में आपको कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। इनके अलावा और भी तरह की सीलिंग है जिन्हें इंटीरियर में घर या ऑफिस की खूबसूरती बढ़ाने के लिए यूज़ किया जाता है। Example wood ceiling. Wood ceiling मतलब वुड की फ्रेमिंग और वुड फिनिश देना। इन पर टर्माइट अटैक का खतरा होता है, इसलिए वुड सीलिंग वहीं लगवाएं जहां टर्माइट ना हो। Next is fibre board ceiling. Fibre board ceiling का यूज़ रिकॉर्डिंग रूम, ऑडिटोरियम और रेडियो स्टेशन रूम आदि में साउंड और हीट इंसुलेशन के लिए किया जाता है। इन बोर्ड में एकॉस्टिक प्रॉपर्टीज़ होती हैं जो आवाज़ को गूंजने से रोकती हैं। इसे हम wood wool fibre board ceiling के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट इज मेटल और ग्रिड सीलिंग। मेटल और ग्रिड सीलिंग अक्सर कमर्शियल स्पेसेस में की जाती है। आपने बैंक्स और ऑफिसेस में अक्सर यह सीलिंग देखी भी होगी। यह सीलिंग मेटल के दो बाय दो फीट पैनल में आते हैं, जिसे मेटल ग्रिड पर बस रख दिया जाता है। मेटल ग्रिड सीलिंग का यूज़ उन जगहों पर किया जाता है जहां सेंट्रलाइज्ड एसी सिस्टम होता है, ताकि एसी के ड्रेन पाइप लीकेज या फिर मॉइस्चर से सीलिंग ख़राब ना हो, क्योंकि सेंट्रलाइज्ड एसी सिस्टम में ज़्यादातर पाइप सीलिंग से ही जाते हैं। Next is glass ceiling. Glass ceiling का use jewellery shops, showroom, library आदि में किया जाता है, क्योंकि यहाँ सीलिंग में मिरर का यूज़ स्पेस को अट्रैक्टिव और बड़ा दिखाता है। Next is PVC false ceiling. As an interior designer मैं पीवीसी फॉल सीलिंग हजार्डस और अनसेफ सीलिंग कहूँगा और इसे ना यूज़ करने की रिकमेंडेशन दूंगा, क्योंकि यह सीलिंग तेज़ी से आग पकड़ लेती है और पीवीसी प्लास्टिक मेल्ट होकर टपकने लगता है, जो बिल्कुल भी सेफ नहीं है। नेक्स्ट इज फैब्रिक और लेदर फॉल सीलिंग। बड़े ऑडिटोरियम और सिनेमा कॉम्प्लेक्स में इनका यूज़ किया जाता है ताकि सभी दीवारों और छत को साउंड प्रूफ एकॉस्टिक बनाया जा सके। चलिए अब कॉस्टिंग देख लेते हैं। पीओपी फॉल सीलिंग की with material per square feet cost एक सौ बीस रुपये से डेढ़ सौ रुपये तक आती है। Gypsum false ceiling की पर स्क्वायर फीट कॉस्ट पिचहत्तर रुपये से सौ रुपये तक आती है। वुड फॉल सीलिंग की कॉस्ट पर स्क्वायर फीट तीन सौ रुपये से साढ़े तीन सौ रुपये तक आती है। फाइबर और वुड वूल फाइबर सीलिंग की कॉस्ट तीन सौ रुपये से साढ़े तीन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट आती है। मेटल ग्रिड सीलिंग की कॉस्ट एक सौ बीस रुपये से डेढ़ सौ रुपये पर स्क्वायर फीट आती है। ग्लास फॉल सीलिंग की कॉस्ट डेढ़ सौ रुपये से दो सौ रुपये पर स्क्वायर फीट। पीवीसी सीलिंग की कॉस्ट एक सौ बीस रुपये से डेढ़ सौ रुपये पर स्क्वायर फीट।
Fabric ceiling as per fabric and design. Lump sum आप इसे 300 से साढ़े तीन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट लेके चल सकते हैं। होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो हमारे चैनल को देखते रहिए और सीखते रहिए। साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching Civil Dimension.